Hello and welcome back to tnc, we welcome you once again on our channel. तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं the evil within game के बारे में और उस गेम को कैसे फ्री में क्लेम करना है। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कि गेम को कैसे क्लेम करना है, उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट कराऊंगा कि ऐसे और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हम फ्री गेम्स के जब भी अपडेट्स लेके आए आपको पता चलते रहे। और साथ ही साथ आप हमारे DISCORD सर्वर को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे फ्री गेम्स के अलावा कुछ गेम्स जिस पे डिस्काउंट्स आती है उनकी भी अपडेट्स वहाँ पे मिलती रहती है। तो वीडियो को ज़्यादा स्ट्रेच ना करते हुए let's go straight to the point कि कौन सा गेम है और कैसे उसको क्लेम करना है। तो गेम का नाम है evil within. अगर आप इस गेम को स्टीम पे सर्च करते हैं, the evil within करके आपको सर्च करना, अगर आप देखते हैं तो सिक्सटीन थाउजेंड प्लस रिव्यूज़ है। The game was release in October two thousand fourteen, but still very positive reviews. इतने सालों के बाद भी गेम एक horror survivor type movie game है, नॉट मूवी सॉरी, गेम है एक। और गेम के रिव्यूज़ ऑफकोर्स अच्छे हैं हर जगह। अगर I would say कि आपको ये गेम ज़रूर से खेलनी चाहिए ही चाहिए। तो इस गेम को क्लेम कैसे करना है वो मैं आपको थोड़ा सा इस वीडियो में बता देता हूँ। तो अगर आप लोगों के पास एपिक गेम स्टोर का अकाउंट है तो आप डायरेक्टली एपिक गेम्स का जो तो आप लोग डायरेक्टली जाके एपिक गेम स्टोर डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से आपको आगे का प्रोसीजर पे जा सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास एपिक गेम स्टोर पे अकाउंट नहीं है तो आपको कुछ नहीं करना, ब्राउज़र पे जाना है, सर्च करना है एपिक गेम्स। एपिक गेम आप जैसे सर्च करेंगे आपको लिंक आ जाएगा store dot epic games dot com. वहाँ पे आप आपको अपना अकाउंट बना लेना है और सिंपली यहाँ से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। डाउनलोड करने से आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं और फिर आप सेम अकाउंट जो आपने यहाँ पे बनाया वहाँ पे लॉगिन कर लेना है। कोई उसका पेड ऐसा कुछ सब्सक्रिप्शन नहीं है, ये फ्री, ये फ्री है। और आगे का प्रोसीजर के लिए हम बढ़ते हैं अपने ऐप की तरफ, जो कि स्टीम एपिक गेम स्टोर का ऐप है उसकी तरफ। वहाँ पे आपको कैसे गेम क्लेम करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो सिंपली आपको जाना है, सर्च करना है स्टोर में गेम का नाम the evil within. आप देख सकते हैं यहाँ पे evil within आ गया है। अगर आपको यहाँ पे सर्च में नहीं दिखा तो आपको थोड़ा सा स्टोर वाले मेन पेज पे आके उसके बाद नीचे नीचे स्क्रॉल करते जाना है। तो आपको पहले तो एक गेम दिखेगी इटर्नल्स करके, इटर्नल थ्रेड्स। ये भी आप गेम, गेम क्लेम कर सकते हैं। I don't know much about this game, but game के जो ग्राफिक्स जो दिखाए हैं डेवलपर ने वो तो देखने में अच्छे लग रहे हैं और गेम ऐसे तो इंटरेस्टिंग लग रहा है, बट ये एक इंडी गेम है। इंडी गेम्स आपको नहीं पता होगा तो हमने अपने इससे पहले एक वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि इंडी गेम क्या होता है और उसमें हमने एक इंडी गेम को क्लेम करना भी सिखाया था। तो वो गेम आपने अगर क्लेम किया होगा तो आपको पता चल गया होगा कि इंडी गेम्स क्या है। इंडी गेम्स आपको मैं फिर से एक, एक छोटा सा वो दे देता हूँ कि इंडी गेम्स कुछ नहीं है, एक छोटे से डेवलपर के द्वारा बनाया हुआ कोई गेम, उसको हम एजली प्रीफर करते हैं एज एन इंडी गेम्स।
कोई बड़ा प्रोडक्शन हाउस नहीं, कुछ चार पांच लोगों ने मिल के एक गेम बना दी तो वो इंडी गेम्स बोला जाता है, ठीक है। सिंपली आप अपने मेन गेम की तरफ बढ़ लेते हैं जो कि the evil within. तो evil within आप हम देख सकते हैं, evil within पे आ चुके हैं। Evil within पे आने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा गेट का। आप देख सकते हैं गेम यहाँ पे भी कुछ बारह सौ रुपये के आसपास की है और स्टीम पे भी कुछ यहाँ पे सेम प्राइस पे ट्रेड हो रही है, बट आपको यहाँ पे मिलने वाली है बिल्कुल फ्री। बेस गेम आपको फ्री में मिलेगी, बट बेस गेम ही सबसे ज़्यादा, आपको कोई पैक्स की ज़रूरत नहीं है, डी एल सी वी एल सी की कोई एक्स्ट्रा ज़रूरत नहीं है। आप बेस गेम को सिंपली यहाँ पे गेट पे क्लिक करके ले सकते हैं। गेट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट कीजिए, आप ऑप्शन आ जाएगा लोडिंग और ऑर्डर। हाँ, कोई पेमेंट नहीं करना, कोई क्रेडिट कार्ड भी आपको ऐड नहीं करना है, सिंपली बस आपको प्लेस ऑर्डर पर क्लिक कर देना है। और हाँ, आपका अकाउंट लॉगिन होना चाहिए, उसी अकाउंट में आपको लॉगिन, अ, क्लेम होगा ये। और आप स्टोर में जाके, जैसे कि लाइब्रेरी में आप देख सकते हैं, आ, मैं आपको लाइब्रेरी में दिखा देता हूँ, the evil within यहाँ पे मेरी क्लेम हो चुकी है और यहीं से मैं डायरेक्टली इंस्टॉल इसको कर सकता हूँ। तो अगर आपको और ऐसे फ्री गेम्स के वीडियोस चाहिए तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। साथ ही साथ अगर आप लोग वैलोरेंट खेलते हैं और वैलोरेंट मोबाइल का वेट कर रहे हैं तो हमने उसके ऊपर एक ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, वो आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, आपको उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then see you, tata, bye bye.
We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Bugging, got a feeling that it's gonna be a long night.